नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका ड्वाइस पाक हिंदी के एक ने वीडियो में कार निर्माता कमपनी वॉल्वो ने अपनी SUV XC60 के फेसलिफ वर्जन का खुलासा कर दिया है कमपनी ने इस SUV में अपडेट के तौर पर एक नया एकस्टीर डिजाइन और पहले से जादा तकनीक का इस्तमाल किया है बता दें कि वॉल्वो XC60 साल 2020 में कमपनी की सबसे जादा बिकने बाली कार रही है कमपनी के द्वारा मिली जानकारी के अनुसार वॉल्वो ने बीते साल इस कार की करीब 2,00,000 यूनिट्स की बिकरी की थी कमपनी का कहना है कि इस कार की बिकरी में बीते साल 39% की बढ़ोतरी हुई है इसमें किये गए बदलावों की बात करें तो सबसे जादा बदलाव इसके इंटीर में किया गया है इसके अलावा वॉल्वो ने XC60 के एकस्टीर डिजाइन में कुछ बदलाव किये हैं इसमें नया फ्रंट ग्रिल और क्रोम ट्रिम के साथ नया फ्रंट बंपर दिया गया है वॉल्वो XC60 फेसलिफ्ट में नय एकस्टीर कलर आप्शन और अलोई वील डिजाइन दिया गया है वॉल्वो XC60 फेसलिफ्ट में एक नया Android Power Infotainment सिस्टम दिया गया है जो Google की सहयोग से विक्सित किया गया है यह सिस्टम Google Maps और थर्ड पार्टी सर्विसेज जैसे Spotify जैसे Apps को एकस्स प्रदान करता है इसकी मदद से उप्योग करता अपने एकाउंट के माध्यम से अन्य उपकरणों के साथ सिंक्रनाइज भी कर सकता है सिस्टम को सपोर्ट करने के लिए वॉल्वो ने एक नया डिजिटल सर्विस पैकेज भी लॉंच किया है इसमें लेदर फ्री आप्शन के साथ साथ सिटी वीफ टेक्स्टाइल अपोस्ट्री दी गई है इस कार में मिलने वाले सुरक्षा फीचर्स के अपडेट्स की बात करें तो नई XC60 फेसलिफ्ट में वाल्वो के लेटिस एडवांस राइडर असिस्टेंस सिस्टम का इस्तमाल किया गया है भारत में मौझूदा प्री फेसलिफ्ट वाल्वो XC60 में दो लीटर के डीजल इंजिन का इस्तमाल किया जा रहा है यह इंजिन दो अलग अलग टूनिंग पर करमशा 190 BHP की पावर और 235 BHP की पावर प्रदान करता है हालां कि भारत में XC60 फेसलिफ्ट को केवल पेट्रोल इंजिन के साथ उतारा जाएगा क्योंकि कमपनी की योजना 2022 से पेट्रोल और इलेक्ट्रिक कारों को पेश करने की है भारती बाजार में वालवो XC60 फेसलिफ्ट को 2 लीटर के 4 सिलिंडर वाले टर्बो पेट्रोल इंजिन के साथ उतारा जाएगा हालांकि ये देखना दिल्चस्प होगा कि कमपनी इस इंजिन को किस ट्यून पर पेश करेगी बता दें कि वाल्वो इंडिया इस साल XC60 फेसलिफ्ट और S90 फेसलिफ्ट को लाँच करेगी तो कैसा लगा आपको हमारा ये वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आटो जगत से जुड़ी और भी ताजा जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें और बने रहें ड्वाइस पाक हिंदी के साथ